सनी देवल के फैन उन्हें एक्शन फिल्म में देखने के लिए बेताब हैं और जल्द ही उनकी ये मुराद पूरी होने जा रही है धाई किलो का हाथ वाले सनी देवल दक्षिन भारत की सूपर हिट फिल्म सिंखम 3 का हिंदी रीमेक करने जा रहे हैं सूर्या ने ये रोल सिंखम 3 में निभाया था जो अब सनी देवल निभाएंगे वह अटलब है कि इसका रोहिट चैटी और अजय देवगन वाली सिंखम या सिंखम रिटर्न से कोई लेना देना नहीं है इसके बावजूद सनी देवल ने ये फिल्म साइन करने के पहले अजय देवगन को फोन लगाया उन्होंने अजय से बात कि और कहा कि वे सिंखम नाम का कहीं भी उपयोग नहीं करेंगे ये बात सुनकर अजय ने निश्चित रूप से राहत ली होगी और सनी देवल ने भी साबित किया कि वे सही मायनों में जेंडलमेन है सिंखम धी का हिंदी रेमेक जयनती लाल गढ़ा प्रोड्यूस कर रहे हैं इस फिल्म का निर्देशन के रवी चंदरन इस फिल्म में सनी देवल पुलिस ओफिसर के रोल में होंगे जो अपराद का खात्मा करने के साथ साथ एक पुलिस ओफिसर की रहसिमाई हत्या से भी परदा उठाता है ठाक और अनूप सिर्फ विलन के रूप में नज़र आएंगे